हलो फ्रेंड्स, मेरा नाम सत्या पांडे है। Maya creative garden में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। और मेरे जितने भी प्यारे मित्र मेरे साथी इस चैनल में पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो मैं उनसे एक छोटा सा अनुरोध करती हूँ कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि मेरी जो नई वीडियो हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप मेरी अगली वीडियो को देख पाएँ। दोस्तों, आज जिस प्लांट के बारे में मैं आपसे जो है जानकारी शेयर कर रही हूँ वो है ये hamelia का प्लांट दोस्तों। और ये गर्मियों में बहुत ही सुंदर फ्लावरिंग हमें देता है और बहुत ही खूबसूरत इसके फ्लावर होते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये इस तरीके के इस तरह बंचों में जो है इसके फ्लावर होते हैं। ये देखिए आप, हर टहनी में इसके जो है इस तरीके के फ्लावर आपको देखने के लिए मिलेंगे। ये देखिए, ये ये देखिए, ये छोटे-छोटे जो है सुंदर सुंदर इसके अंदर फ्लावर, बहुत ही खूबसूरत ये पौधा दिखाई देता है। और आप दोस्तों इसको जो है द आठ से बारह इंच के किसी भी पॉट में बहुत आसानी से लगा सकते हैं। मैंने इसको देखिए आप, ये आठ इंच का मेरा प्लास्टिक पॉट है और इसमें मैंने इसको लगाया हुआ है। सर्दियों में दोस्तों ये डोरमेंसी में चला जाता है। इसकी जो लीव्स वगैरह हैं वो बिल्कुल इसमें से जो है ड्राई होकर निकल जाती हैं और जैसे ही गर्मियाँ शुरू होती हैं तो इसकी जो ये प्लांट की जो लीव्स हैं ये हरी भरी हो जाती हैं और इसमें फ्लावरिंग जो है स्टार्ट हो जाती है। ये बहुत ही हार्डी प्लांट है, बहुत हार्डी प्लांट है और इसके लिए आप दोस्तों इसको बहुत अधिक केयर की ज़रूरत नहीं है। बस जब आप इसको प्लांट को लगाएं तो इसके लिए एक अच्छी सी मिट्टी आप तैयार करिए जिसमें आप वर्मी कंपोस्ट, खाद, जैसे आप मान लीजिए 30% आप मिट्टी लेते हैं तो 20% के करीबन आप गोबर की खाद और या वर्मी कंपोस्ट और 10 या 20% के करीबन आप सैंड का उपयोग करके, और नीम खल भी आप उपयोग कर सकते हैं funziside के लिए, तो नीम खल का उपयोग कर सकते हैं, वो भी एक खाद का ही काम करती है हमारे प्लांट्स में। और जो है आप funziside का नहीं तो उपयोग कर सकते हैं। उस तरीके से एक अच्छी सी मिट्टी आप बना के इस प्लांट को ग्रो करिए, बहुत आसानी से ये ग्रो करेगा, इसे बिल्कुल भी केयर की आवश्यकता नहीं है। बहुत ही सुंदर लगता है ये पौधा। और आप देखिए मैं इसको जो है मैंने आठ इंच के पॉट में लगाया हुआ है और ये बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहा है। ये पौधा बहुत ही सुंदर खूबसूरत होते हैं इसके ये फूल, आप जैसा देख रहे हैं छोटे-छोटे। तो और फर्टिलाइज़र तो दोस्तों इसको बहुत अधिक फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप महीने में देना चाहते हैं तो महीने में एक बार आप इसे गोबर की खाद का फर्टिलाइज़र या वर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं, वरना इसको बहुत अधिक खाद की भी ज़रूरत नहीं है इस पौधे को। और ये अभी मैंने जैसे फुल सन में रखा हुआ है दोस्तों, अभी मेरे टेरेस पे जो है मैंने दीवार की साइड में रखा हुआ है, जहाँ इसे पाँच से छः घंटे की फुल धूप मिलती है और ये फुल धूप में मैंने रखा हुआ है। और पानी मैं इसको हमेशा चेक करके देती हूँ कि इसकी मिट्टी जो है किस तरीके की है। अगर नम होती है तो मैं पानी नहीं देती हूँ और अगर ड्राई मिट्टी होती है तो मैं पानी इसे ज़रूर देती हूँ। और इसमें आप देख रहे हैं ये जो इसके पत्ते होते हैं दोस्तों, तो इसमें थोड़ा सा रेडिश पनी पन भी आपको दिखाई देगा। ये देखिए इसके छोटे छोटे जो ये होता है इसमें ये जो है कहीं कहीं पे आपको पत्तों में रेडिश पना भी इसमें दिखाई देता है। तो ये गर्मियों का फूल देने वाला एक बहुत ही अच्छा प्लांट है दोस्तों, इसको आप जो है लगा सकते हैं। और इसको क्योंकि ये लो मेंटेनेंस का पौधा है तो इसमें हमें बहुत अधिक केयर की तो ज़रूरत है नहीं इस प्लांट के लिए। तो इसके लिए आप चाहे आठ इंच का पॉट ले सकते हैं या दस इंच का भी ले सकते हैं, बारह इंच का भी ले सकते हैं। मैंने इसको आठ इंच के पॉट में लगाया हुआ है। और दोस्तों बीच बीच में आप इसकी गुड़ाई वगैरह कर दीजिएगा और हर सभी प्लांट्स की जो है गुड़ाई करना वगैरह बहुत आवश्यक होता है, तो गुड़ाई वगैरह आप ज़रूर कीजिएगा इस प्लांट की। और इसे ग्रो होने में जो है वो बिल्कुल भी परेशानी नहीं होती है। और इसकी हर टहनी में देखिए आप फूल आता है, इसकी जितनी भी ब्रांचेस होंगी उसमें हर ब्रांच में फूल आपको दिखाई देगा। ये देखिए इस ब्रांच में है और अभी यहाँ पे जो है स्टार्ट हो रही है फ्लावरिंग। और आप देख रहे हैं यहाँ पर इसके देखिए फ्लावरिंग स्टार्ट हो रही है। और मैं दिखाऊं आपको यहाँ पर भी इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो रही है, ये देखिए। तो इसकी हर जो टहनी होती है उसमें जो है फ्लावर आता है और बहुत ही सुंदर ये पौधा दिखाई देता है। तो बहुत ही आसानी से ग्रो होने वाला है। और ये जो है छोटा सा बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है, बहुत अधिक बड़ा भी नहीं होता है ये प्लांट। तो ये है कि आप इसको किस तरीके से मेंटेन करते हैं। ये देखिए इसकी पत्तियां जो है बहुत खूबसूरत दिखाई देती हैं जब इसमें ये रेडिश पन्ना भी थोड़ा सा ग्रीन और ये रेडिश जो है दिखाई देती हैं तो बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है ये पौधा। तो इस पौधे को आप जो है ज़रूर ग्रो कर सकते हैं और गर्मियों में ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग आपको देखने को मिलेगी। आप देख रहे हैं कितनी अच्छी फ्लावरिंग इसमें हो रही है। तो ये थी मेरी दोस्तों आज की जानकारी। अगर मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अच्छा दोस्तों, बाय, हैप्पी गार्डनिंग।